आप लोगों के लिए एक नई अन्वाक्सिंग वीडियो लेकर आ चुका हूं आज हमारे पास है वेल कंपनी की तरफ से आने वाला ये ट्रिमर्ड जिसको बोलते हैं होम किट एक तरह से कह सकते हैं ये होम प्रोड़क्ट है तो आप लोग देख सकते हो होम कट के लिए एक ट्रिमर आता है जिसमें हमें आठ अटरच्मेंट्स देखने को मिलती हैं सब कुछ देखने को मिलते हैं में लिए Amazon पे काफी ज्यादा इसको काफी ज्यादा लोगों ने बाई कर रखा है तो आज हम इसको अन्बॉक्स करने वाले और आप लोगों को मैं बताऊंगा कि यह लेना सही है या गलत है आप लोगों को यह लेना चीए या नहीं लेना ची हची क्योंकि आपका भाई आप है और आपका भाई आप लोगों को कोई भी गलत प्रोड Nat लेने के लिए जो चीज़े mention है मैं उन सब चीज़ों के बारे में आप लोगों को थोड़ा बहुत बता देता हूं यहाँ पर आप लोगों को जो इसमें highlights दी गई है काफी जाद है यहाँ पर बोला गया है कि यह शार्प होने वाले हैं और यहाँ पर आप लोगों को वो taper control देखने को मिलता है जो उपर नीचे करते हैं और इसकी बिल्ड क्वालिटी है और लोंग लास्टिंग मोटर है वह सारी चीज़े यहाँ पर बताई गई है और यहाँ पर जो भी attachments देखने को मिलते हैं उसकी highlights हैं इसको खोलते हैं हमारा जो trimmer है वह आता है ऐसे एक पाउच में और इस box के अ हमारा trimmer आता है सबसे पहले जो एक azule polythine में आता है और यहाँ पर लोग देख सकते हो black और white color के combination में हमारा trimmer आता है तो इसको हम रखते हैं साइड में और यहाँ पर बाकि सारी attachments देखने को मिलती है तो इसको यहाँ पर बाहर निकालते हैं सब्सक्राइब करने को मिलती है जिसकी quality काफी खराब सी है मतलब उसमें durability तो लगने रही क्योंकि काफी खराब quality यह लग रही है तो लचीली सी हलकी सी और यहाँ पर attachments कितने हैं यह काउंट कर लेते हैं यहाँ पर हमारी attachments है 12345678910 सो हमें यहाँ पर 10 attachments देखने को मिलती है इसके साथ लेकित रखते हैं और बॉक्स इसमें देख लेधे और क्या क्या चीज़े है तो यहाँ पर हमें एक user manual देखने को मिलता है जो कि हमारे किसी काम का नहीं है और भी देख लेते और इसके साथ हमें यहां पर एक वारेंटी काट देखने को मिलता है यह भी यह सब अंदर जाएगा इसके और बाकी इसके अंदर कुछ नहीं देखने को मिलता और इसके अंदर हम अपना ट्रीमर रख सकते हैं मतलब यह बैक जो उतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं है ठीक ठ इसके यह वाइड और ब्लैक कलर्र क्या दिजाइन में देखने को मिलता है जो कि काफी सही सा एक अच्छी फिनिश के साथ हमें देखने को मिलता है अज़लब डिजाइन होग रहा है आप लोगों को डिजाइन एक बार दिखाता हूं या देखे किता सही सब अजाइए और यहां पर हमें यह मारे कंट्रोलर हैं तो सबसे पहले मैं इसे अटाता हूं यहां से जब भी आप इसको यूज ना करें तो इसके उपर कोशिश करें इसे लगा दीजिए वरना कट सकता है सो यहां पर आप लोग देख सकते हैं इसकी जो ब्लेड्स हैं यह काफी ज़्यादा वाइड हैं मतलब काफी ज़्यादा थे नहीं बट नॉर्मल ट्रिमर से वाइड हैं जिसकी वज़से यह काफी लार्ज एरिया कवर करता है सूच चलते हैं इसको एक बार चलाके देखते हैं और कैसी सी आवाज वगरा करता है, जदा लाउड वगरा तो नहीं है, वो आप लोगों को सुनाते हैं केबल भी काफी जादा लॉंग है और यह एक इलेक्ट्रिक टिमर है यह चार्जबल नहीं है इसको आप चार्ज नहीं कर सकते हैं यह आप डेरेक्ली इलेक्रिक्रिक्टी में प्लग करके ही चला सकते हो तो ऐसा कुछ आवाज कर रही है यह कि और अम बागी चीजों की बात करें तो इसमें जो भी हमें अटेश्मेंट्स होगेरा देखने को मिलती है यह सारी छली मान 15 एक्रिक्टीफ से लेकर आप लोगों को 45 वक्रिक्टीव में तक की सारी है यह तस्स Enig celebrities आप लोगों को देखने को मिलते हैं जो भी यह अटेच्मेंट्स होगे रहा है और यह स्ट्रिमर की अगर मैं बात करो तो इसका जो यह ब्लेट वाला एरिया है यह थोड़ा सा वाइड है जिसकी वज़े से यह थोड़ा लार्ज एरिया कवर करता है मतलब अगर आप ट्रिम यह थोड़ा सा बड़ा है इस ट्रिमर की और इसके मोटर की सबसे खास बात करें तो यह लग लोगों को 6000 rpm के साथ देखने को मिलती है 6000 rpm रन पर मिनट मतलब 6000 रन पर मिनट इसकी मोटर काम करती है और अगर हम स्ट्रोक की बात करें लगबग 14400 यह पर मिनट में देती है जल्दी फास्ट रिफाइन कट आप लोगों को यह ट्रिमर दे सकता है सो यह सारी चीजें इस ट्रिमर को काफी ज़दा अच्छा बनाती है और आप लोग मानोगे नहीं इससे पहले भी मैं ट्रिमर यूज़ करता था बट क्या हुआ वो ट्रिमर थोड़ा उपर से गिर गय और आप इसे ट्रैवल करते हुए कैरी नहीं कर सकते और ज्यादा दूर तक मतलब इसके तार भी लिमिटेड एरिया तक ही जाएगी दो मीटर की तार देखने को मिलती है बट आप उसे ज्यादा दूर तक दो मीटर ही एरिया में रख सकते हो यह कुछ लिमिटेशन से इसकी बट अगर एक इलेक्ट्रिक ट्रीमर की बात करें तो मेरे इसाब से बैस्ट है बारा थेरा सो और पैमें यह काफी ज्यादा बैस्ट है और इतने सारे अटेजमेंट सीजर वगेरा देखने को मिलती है जो की काफी अच्छी बात है बाकि इसमें और कॉम पुत्ती अच्छी बता देता हुए शोचलते हैं काट करते हैं यह वो अटेजमेंट लगाना काफी ज़्यादा इजी है बस इसके ऊपर रखिए और अटेश्मेंट तो लग गई है अब चलते हैं इसको यूज कर लेते हैं काहई ज़्यादा गर्मी हो रही है तो फाइनली इससे कटिंग कर चुका हूं मैं और आप लोगों को अब एक्सपीरियेंस मतलब जो भी मैंने अभी फील करा वो मैं बताता हूं काफी ज़्यादा मतलब इसके जो यह चीजें हैं यह चीज बिल्कुल भी फील नहीं होती और काफी ज़्यादा रिफाइन कट हुआ है आप लोग देख सकते हो मैं नहीं चाहता कि था कि मेरी पूरी डाड़ी जो है फिर बहुत ज़्यादा जीब से लगता है बट अभी जो मुझे कट मिला है काफी सही मिला है और लग भी नहीं रहा कि मैंने डाड़ी कट करी है तो यही वाला कट मुझे अगर गिरे भी तो तूटे ना डिजाइन के मामले में काफी अच्छा है और इसकी बस एक ही दिक्कत है कि 10-15 मिनट बाद यह थोड़ा सा मदलब हीट होने लगता है इसके अंदर मतलब 10-15 मिनट में तो आप अपने बाल और काटी लोगे और उसके बाद अगर आप 10-15 मिन थोड़ा सा हीट हो जाता है बाकि इसमें कोई भी लैग वगरा देखने को नहीं मिलता कि चलते चलते रुख जाए ऐसा कुछ तो थैंक्यों सो मच मेरी वीडियो देखने क्लिए और जाते जाते प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा